तो चलिए आज हम बनाएंगे एक कब गीहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी स्वाधिस्टवा चटपटा नास्ता जिसके आगे समोसा कचोड़ी पकोड़ी भी फिके लगेंगे इस रेस्पी को बनाना बहुत ही आसान है तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाएंगे तो इसके लिए मैं ले रही हूँ एक मिक्सिंग बाउल अब इसमें मैं डाल दूँगे एक कप गीहूं का आटा आधा छोटा चमच नमक नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाले अब इसमें एक आधा छोटा चमच अजवाईन और दो बड़ी चमच मोयन के लिए तेल डाल देंगे मोयन डालने से नास्ता बहुत ही खस्ता और क्रिस्पी बनेंगे अब इन सभी चीजों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका आटा गूत लेंगे और इस आटे को हमें रोटी के आटे से थोड़ा सकत रखना है और ये देखें आटे को हमने इस तरह से गूत लिया है अब इसे सेट होने के लिए रख देंगे अब इसके लिए हम स्टफिंग तयार करेंगे तो इसके लिए मैंने दो उबले हुए आलू लिये हैं इसे हम अच्छे से मैश कर लेंगे तो आलू को हमने अच्छे से मैश कर लिया है अब इसमें एड करेंगे स्वादन उशार नमक 15 चमश धनिया पाउडर 15 चमश लाल मीर्च पाउडर 15 हल्दी पाउडर 15 चमश आमचूर पाउडर एक बारिक कटी हुई हरी मिर्च और बारिक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और सभी चीजों को आलू में अच्छे से मिक्ष कर लेंगे तो सभी मसालों को हमने अच्छे से मिला लिया है अब इसमें से थोड़ा सा मिसरन हम हाथ में लेंगे और इसे इस तरह रोल करते हुए बना लेंगे इसी तरह से सारे स्टफिंग को रोल करते हुए बना लेंगे और यहां पर मैंने सभी स्टफिंग को इसी तरह से बना लिया है अब इधर आटा भी अच्छे से सेट हो गया है अब इसकी बड़ी लोई बना कर इसमें हम हलका सा सूखा आटा लगा कर इसे बेल लेंगे इसे हमें ना तो ज़्यादा मोटा बेलना है और ना ही ज़्यादा पतला बेलना है इसे हमने बेल लिया है अब कटर लेंगे और इसके किनारे को सबसे पहले काट कर हम हटा लेंगे अब इसे इस तरह से पतले और लंबे स्लाइसिस में काट लेंगे आलू वाले स्टफिंग को इसके किनारे में रखेंगे और इसे इस तरह से रोल करते हुए बना लेंगे और यहां पर मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था अब इन्हें गर्म तेल में एके करके फ्राई होने के लिए डाल देंगे और इन्हें हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे एक तरफ से सिखने के बाद इन्हें पलट कर दूसरी तरफ से भी हलका सुनहरा होने तक सेख लेंगे और ये देखिए दूसरे तरफ से भी इन पर अच्छा सा कलर आ गया है अब इनको हम तेल से निकाल लेंगे इनको फ्राई करने में हमें 5-6 मिनट का टाइम लगा है और ये देखिए कितने क्रिश्पी बने हैं तो बनकर तयार है बहुत ही जादा टेश्टी क्रिश्पी समोसा रोल इसे बनाना बहुत ही आसान है और घर के बहुत ही कम समागरी के साथ जट पड बनकर तयार हो जाता है तो इसको आप टमेटो कैचप या हरी चड़नी के साथ सर्व करिए ये बाहर से क्रिश्पी और अंदर से सौप्ट होते हैं